Hello friends, this is Pavan Choudhary, welcome to Unacademy. और इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे farooqui dynasty के बारे में, फारूकी वंश के बारे में। 1398 से लेके 1601 तक खानदेश के रीजन में farooqui dynasty या फारूकी वंश का एस्टेब्लिशमेंट हुआ। और ये अगर देखा जाए तो जो बहमनी सल्तनत के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, बहमनी डायनेस्टी के बारे में, तो बहमनी डायनेस्टी के उदय के साथ ही या उसी के लगभग समय के साथ में खानदेश का भी उदय। अगर देखा जाए तो खानदेश जो है वो जो बहमनी राजा थे, बहमनी जो सल्त-, बहमनी सल्तनत थी, तो उन बहमनी सल्तनत का जो सबसे नदन रीजन था, सबसे पूर्वी भाग था, सबसे जो उत्तरी भाग था, वो खानदेश हुआ करता। और खानदेश में अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश का सिर्फ जो बुरहानपुर जिला है, बुरहानपुर और आसपास की कुछ छोटी मोटी और जगह हैं, तो वो इसके अंदर अभी के मध्य प्रदेश में तो बुरहानपुर वाला एरिया आता। खैर ये पहले खंडवा हुआ करता था, लेकिन अभी का जो बुरहानपुर है वो बुरहानपुर वाला रीजन इसके अंदर आपको आया करता था। और उसके अलावा फिर बाकी जलगांव और दूसरे जो स्टेट हैं आपके डिस्ट्रिक्ट हैं अभी महाराष्ट्र के, वो स्टेट इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट उस समय आया करते थे। तो मध्य प्रदेश में सिर्फ यही एरिया आया था। लेकिन स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से या बोल सकते हैं कि रणनीति के हिसाब से uh, जो आपका farooqui dynasty है या बुरहानपुर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसके बारे में पहले कई बार हम लोग फारूकीज के बारे में बात कर चुके हैं, या स्पेशली हम लोग बुरहानपुर के बारे में बात कर चुके हैं, क्योंकि बुरहानपुर में अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ी हो तो we have the Burhanpur pass, Burhanpur का दर्रा है, और वो एक ऐसा दर्रा है जो नर्मदा को क्रॉस करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा थ्रू आउट विंध्यास या सतपुड़ास आप देखोगे तो कोई ऐसा पास नहीं है जहां से आप प्रॉपरली तरीके से नर्मदा को क्रॉस कर सको। तो अगर आपको दक्षिण में जाना है, खैर अभी तो बहुत सारे पासेस हैं, अभी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आज से पाँच सौ साल पहले, छः सौ साल पहले अगर आपको दक्षिण की तरफ जाना है, साउथ की तरफ जाना है, तो आपको बुरहानपुर से ही जाके जाना पड़ता था। और जहाँ पर बुरहानपुर का जो पास था, जहाँ से हम लोग क्रॉस कर सकते थे नॉर्थ साउथ में जाने के लिए, या साउथ का राजा नॉर्थ में आ सकता था, तो एक तरह से ये डिवाइडिंग लाइन था, डिवाइड यहाँ पे था, क्योंकि विंध्य सतपुड़ा बड़ी माउंटेन रेंज है, तो ये एक तरीके से एक डिवीजन था आपका विंध्या में, जो ये डिवाइड करता था कि विंध्य और सतपुड़ा जो है उसको, मतलब वो डिवाइड करने के बाद कि नॉर्थ और साउथ को, उत्तर और दक्षिण को डिवाइड करता था। और उसके कारण नॉर्थ का राजा नॉर्थ में रहता था और साउथ का राजा साउथ में रह जाता था, ज़्यादा ये उसको क्रॉस नहीं कर पाते थे, उसको पार नहीं कर पाते थे। तो उसके कारण एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिवाइडिंग पॉइंट यहाँ पर आपको हो गया। And the fort of Burhan, जो असीरगढ़ का फोर्ट कहा जाता है, असीरगढ़ का किला कहा जाता है, उसको हम लोग की टू डेक्कन कहते हैं या डेक्कन का दरवाजा कहते हैं। और कहीं इतिहासकारों में इसको द की टू मालवा भी कहा जाता है, मालवा का रास्ता, but famously is known as the key to Deccan, कि जो भी नॉर्थ के राजा थे वो गए। तो जनरली सबसे पहले माना जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी जो है उन्होंने आक्रमण करके, तो उन्होंने उनका जो सेनापति था मलिक कफूर, उसने इस रीजन को क्रॉस किया और उसके बाद इसने द्वार समुद्रम और आगे तक जाके उसने आपको लड़ाई यहाँ पर आपको लड़ी। खैर इसके पहले अशोक ने भी क्रॉस किया था, लेकिन ये हमको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं कि अशोक ने उस समय किस तरीके से इसको क्रॉस किया था, कि उसने भी नीचे जाके चोल की बाउंड्रीज तक उसने हमला किया, कलिंग पे हमला किया, तो कहीं ना कहीं हो सकता है वो भी इधर से गया हो, उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ। और और इट माइट बी पॉसिबल कि वो यहीं से गए होंगे, ठीक है। तो ये तो उसकी स्ट्रेटेजिक पहचान की हो गई कि स्ट्रेटेजिकली क्यों इंपॉर्टेंट है। अब ये जो डायनेस्टी मैं आपको बताने वाला हूँ farooqui dynasty, इस समय की स्थिति आप समझ लो। स्थिति ये थी कि पहले तो परमारों का शासन था, तो परमारों के शासन में भी ये एरिया लगभग परमारों के अधीन हुआ करता था, या परमारों के अधीन भी जो असीरगढ़ है, तो यहाँ पे एक राजपूत एक राजा थे, इट्स कॉल्ड द अहीर राजा, है ना। अहीर एक कम्युनिटी होती है इस रीजन में, एक जाति होती है अहीर। तो जो अहीर कम्युनिटी थी, तो उस अहीर कम्युनिटी के जो राजा है या अहीर राजा इस रीजन में शासन किया करते थे और उनकी सामंती लंबे समय तक थी। ऐसा नहीं था कि अभी सामंती, कई लंबे समय तक अहीर लोगों ने यहाँ पे शासन आपको किया। और उसके बाद मतलब परमार के टाइम पर भी इंफॉर्मेशन मिलती, फिर कुछ समय राजपूतों ने शासन किया, फिर अहीरों ने शासन किया, तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको चलती रही। तो उस हिसाब से बड़ा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि उधर क्रॉस करना बड़ा आसान हो जाता था यहाँ से। तो असीरगढ़ बड़ा इंपॉर्टेंट था। हर राजा, चाहे वो परमार हो या कोई और राजा हो, वो असीरगढ़ पे अपना कंट्रोल या अपना नियंत्रण मेंटेन करना चाहता ताकि क्रॉसिंग करने में यहाँ पर आपको आसानी हो, ठीक है। उसके बाद जैसे बताया कि अलाउद्दीन खिलजी का हमला होता है 1305 में, 1305 में अलाउद्दीन खिलजी मालवा पे फतह हासिल करता है। उसी के साथ में फिर मलिक कफूर दक्षिण की तरफ जब जाता है तो असीरगढ़ के फोर्ट को कैप्चर करते हुए या इस रीजन से निकलते हुए वो दक्षिण की तरफ आपको चला जाता है। और उस दौरान हमको बुरहानपुर और इनके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। खैर खिलजियों का दौर गुजरा, फिर तुगलकों का दौर आया। तुगलक के टाइम पर भी तुगलक जो राजा थे, जैसे मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक, इन लोगों ने इस रीजन को क्रॉस करके, बुरहानपुर को क्रॉस करके थालनेर या लालिंग नाम की जो जगह है महाराष्ट्र के अंदर, थालनेर लालिंग, इन जगहों पे जाके कैप्चर किया, उन पे नियंत्रण किया। और इस तरीके से जो खिलजीज हैं, तुगलक्स हैं, उनका शासन इसके बियॉन्ड भी थोड़ा बहुत आपको गया। लेकिन उसी समय पे एक बड़ी important dynasty called the Bahmani dynasty, तो बहमनी वंश का स्टैब्लिशमेंट हुआ यहाँ पर। स्पेशली गोलकुंडा उनका इंपॉर्टेंट कैपिटल, गोलकुंडा, बीदर और बरार, ये उनके इंपॉर्टेंट रीजन हुआ करते थे। तो उन लोगों का शासन जब हुआ और उसी के सामने, क्योंकि पहले जो बहमनीज थे वो एक इंटीग्रेटेड डायनेस्टी थी, फिर बाद में क्या हुआ, इंटीग्रेटेड डायनेस्टी वो टूट गई, फिर अलग अलग आपका कि गोलकुंडा के अंदर वो कुतुब शाही और बिराज शाही और बरार ऐसे करके अलग अलग डिवाइड होकर उसी डिवीजन में फिर आपका खानदेश भी यहाँ पर आपको सामने आया, ठीक है। तो तुगलकों का शासन था, नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक, जिसकी स्टोरी हमने मालवा के टाइम पर देखी थी। और जब नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक जो कमज़ोर हुआ, वीक हुआ, तो उसके कमज़ोर होने के बाद साथ ही उसी समय पे 1398 में तैमूर का मध्य प्रदेश पे मालवा आपके इंडिया के ऊपर आपको हमला हुआ। और जैसे कि स्टोरी आपको पता है कि नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक जो है वो दिल्ली से भाग के गुजरात जाता है, गुजरात से फिर मालवा मालवा आता है। और मालवा के जो सुल्तान थे उस समय, उनके उनके जो उस समय सूबेदार थे, इट्स कॉल्ड दिलावर खां गौरी, तो उनके दरबार में कुछ समय तक रहता है और उसके बाद फिर दिल्ली जाता है। 1401 में दिलावर खां गौरी मालवा को इंडिपेंडेंट स्वतंत्र घोषित कर देते हैं। लेकिन उसी के पहले 1398 में, तेरह सौ अंठानवे में ये सब चीज़ें जब होती हैं तो उस समय पे जो आपके यहाँ के जो राजा थे उनका नाम था मलिक अहमद रजा। वो भी सूबेदार थे, वो भी एक तरीके से जो ये वाला रीजन था पूरा बुरहानपुर के आसपास, खानदेश के आसपास का रीजन, तो यहाँ पर तुगलकों के अधिकारी थे, तुगलकों के किलेदार बोल सकते हो या उनके सिपहसालार, सिपहसालार तो नहीं बोल सकते, किलेदार या उनके फौजदार बोल सकते हैं मैक्सिमम, कि फौजदार उनके रहा करते होंगे। उन्हीं को उस समय पे अपॉइंट किया गया था, उन्होंने अपॉइंट किया था, तो वो उन्हीं का शासन था। लेकिन जब तैमूर का हमला होता है और जो नसरुद्दीन जब कमजोर होते हैं तो ये भी अपने आप को एक इंडिपेंडेंट राजा, स्वतंत्र राजा डिक्लेयर कर देते हैं। तो एक मालवा स्वतंत्र राजा है, राज्य है जो 1401 में बना, और उसी के पास में एक और स्वतंत्र राज्य है जो बुरहानपुर है, या जिसको हम लोग खानदेश बोलते हैं, उसको हम लोग farooqui sultanate बोलते हैं। तो खानदेश सल्तनत बोलो, farooqui sultanate बोलो, बुरहानपुर सल्तनत बोलो, एक ही बात है। जनरली बुरहानपुर सल्तनत नहीं बोला जाता, खानदेश या farooqui dynasty जनरली यहाँ पर आपको चलता है। तो ये छोटी सी यहाँ पे बात हुई। और थोड़ा आगे बता देता हूँ कि इनके राजाओं का शासन हुआ, फिर अकबर का इसके ऊपर हमला हुआ, हुमायूं के साथ इनके डिस्प्यूट्स हुए, फिर अकबर आया, शाहजहां आया, जहांगीर आया, फिर जहांगीर के समय तक और उसके मतलब अकबर के समय तक अकबर इनको कैप्चर कर चुका था उसको। अकबर का जो आखिरी बैटल था 1601 में, which is against the Burhanpur के जो असीरगढ़ था, उसका आखिरी बैटल था, आखिरी युद्ध था जब बुरहान अकबर ने यहाँ पर आपको हमला किया, ठीक है। उसके बाद फिर दानियाल और उन सब का सब चीज़ें चलती रही। तो ये मुगल्स के लिए बड़ा इंटरेस्टिंग, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। और रीज़न उसका ये था कि मुगल चाहते थे, मुगल में भी अकबर से वो उनकी तमन्ना स्टार्ट हुई कि बहमनी पे कैप्चर करना है, तो अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब, ये चारों राजा पूरी ज़िंदगी कोशिश करते रहे, जिसमें औरंगजेब तो पूरी ज़िंदगी उसने सिर्फ बहमनीज को कैप्चर करने में आपको निकाल दी कि इनको जाके कैप्चर करना। और उनका मेन पॉइंट यही था कि यहाँ से हमको बुरहानपुर से ही वहाँ पर आपको जाना है, क्योंकि एक ऐसी जगह थी जहाँ से आराम से निकल सकते थे, तो यहीं से अपनी सेना ले जाते। और बुरहानपुर के अंदर हुमायूं सालों तक रहा, जहांगीर सालों तक रहा, शाहजहां सालों तक आपको रहा, एवं शाहजहां तो चौदह साल तक कहा जाता है यहाँ रहा, उसकी पत्नी की डेथ भी हुई, मृत्यु भी यहीं पर आपको हो गई। तो मतलब मुगलों के लिए भी ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेस रहा। और साथ ही यहाँ पर इंडिपेंडेंट जो वंश है, उस इंडिपेंडेंट वंश या इंडिपेंडेंट जो डायनेस्टी है, उस इंडिपेंडेंट डायनेस्टी का शासन तो इस रीजन में था ही था, उसमें तो कोई इशू है ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो ये बात हुई छोटी सी फारूकी की बेसिक इंट्रोडक्शन होगी। अब पहले जो इनके राजा आपको थे उनका नाम था आपके Malik Ahmad Raza, he was the first king. और अकबर की जो बत्तीस परगना हुआ करती थी आईन अकबरी के अकॉर्डिंग, तो उन बत्तीस परगना में से एक जो परगना थी वो आपका खानदेश वाला पार्ट आपको हुआ करता। तो बत्तीस में से एक इंपॉर्टेंट परगना थी। अब उसके अलावा इनकी अगर लाइनेज को हम लोग देखें, लाइनेज को मतलब इनकी वंशावली को अगर देखें, तो इनकी वंशावली शुरू होती है मलिक अहमद फारूकी से, जो मलिक अहमद रज़ा जिसको मैंने बोला, तो it's called Malik Ahmad Raza या मलिक अहमद फारूकी आप बोले, एक ही बात है। 82 से लेके 39 तक इसका शासन हुआ। He was the founder जिसने 82 से था, लेकिन 1398 में एक्चुअल उसने शासन स्टैब्लिश किया। इसके बाद नसीर खान बनते हैं, फिर आपका मीरन आदिल शाह, कई सारे राजाओं के साथ में राजा जुड़ा होता है, किंग्स के सुल्तान के साथ में राजा, तो एक ही बात है। मीरन आदिल शाह 37 से 41, फिर मीरन मुबारक शाह फर्स्ट, मीरन आदिल शाह सेकंड, दाऊद खान, गजनी खान, अलाम खान, फिर अलाम खान के बाद मीरान आदिल खान 1909 से 1920, फिर मीरन मोहम्मद शाह फर्स्ट, फिर मीरन मुबारक खान सेकंड सैंतीस से छाछठ तक, मीरन मोहम्मद शाह छप्पन से लेकर छिहत्तर तक, फिर उसके बाद हसन खान 76, फिर राजा अली खान या मीरन आदिल शाह 76 से 97, और Bahadur Khan was the last king 1597 से लेकर 1601, 1601 में अकबर ने हमला करके इनके रीजन को कैप्चर कर लिया। अकबर के बाद भी कुछ छोटे मोटे राज्य इनके चलते रहे, बट वो सूबेदार के रूप में उनको मालवा का फिर इस रीजन का सूबेदारी बना देगा, तुम हमारे अधिकारी के रूप में रहो। और उसमें भी यहाँ के जो राजा की फैमिली के लोग थे उनका ट्रांसफर कहीं और कर देता था और यहाँ पर किसी और को अकबर आपको रखता था, ठीक है। तो बाद में यही प्रोसेस चलती रही, तो पूरी तरीके से मुगलों के एक कंप्लीट कंट्रोल के अंदर ये रीजन आपको रहता है। पहले राजा बनते हैं, उनका नाम है मलिक अहमद रजा या मलिक अहमद फारूकी, एक ही यहाँ पर आपको बात है। और ये उस समय पे during the time of Firoz Shah Tughlaq, इनको फिरोज शाह तुगलक ने थालनेर और आपका करोदा का एक, करोंदा करके एक जगह है, ये दोनों चीजें दोनों जगह महाराष्ट्र में है, तो थालनेर और करोंदा वाला रीजन दिया। और ये रीजन कहीं ना कहीं बुरहानपुर वाले रीजन तक भी यहाँ पर आपको आता था। तो शुरुआत में तो उनको इस रीजन की, तो थालनेर और इसकी सूबेदारी यहाँ पर आपको मिली। और उसके बाद मलिक अहमद रजा जो है, इसका मानना था ये बहुत ही एक ऊंचे परिवार से आता है, और इसका मानना था कि जो आपके खलीफा है, सेकंड खलीफा है उमर अल फारूक, तो जो स्पेशली जो खलीफाज होते हैं उनमें अलग अलग कैलिफेट होती है, अलग अलग खलीफा होते हैं। जो सेकंड खलीफा थे आपके उमर उल फारूक, तो ये उनकी डेसिडेंट थे या उनके वंश को बिलोंग करता था। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये एक बड़ा साम्राज्य को अपने आप को रिप्रेजेंट करता था, जिस साम्राज्य को आप बलबन जब बताता ना अपने आप को बलबन कि मैं इस वंश को बिलोंग करता हूँ, तो उसी सेकंड जो कैलिफेट है, सेकंड जो खलीफा है, उसको ये क्लेम करता है कि उनको यहाँ पर आपको बिलोंग करता है, और उसको बिलोंग करता है तो मतलब इसका पावर जो है उस समय यहाँ पर आपको काफी ज्यादा माना जा सकता है। उसके बाद जो तैमूर वाली जो पूरी घटना मैंने आपको बताई, तो उसके बाद ये अपने आप को एक स्वतंत्र राजा या एक इंडिपेंडेंट राजा डिक्लेयर कर देता है, क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन यहाँ पर आपको नहीं था। बाकी राजा जो हैं वो वैसे ही यहाँ पे कमजोर हो चुके थे, आपको वीक हो चुके थे, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। तो उसके कारण मतलब ऑप्शन था उसके पास कि वो अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर सके, तो ये अपने आप को तुगलक से इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देता है। और उसके बाद यार देखो, न सैयद न लोधी, किसी में इतनी ताकत थी या कितनी इतनी पावर थी, इतनी फोर्सेस थी कि वो फिर से मालवा पे कैप्चर या बुरहानपुर पे कैप्चर कर सके, तो वो लोग इधर आए ही नहीं कभी। वो ग्वालियर तक आए, ग्वालियर से वापस चले गए। वो इब्राहिम लोधी वगैरह आए थे, इधर हमला किया, कुछ समय सैयदों ने ग्वालियर पे कैप्चर किया, फिर वो इसके आगे बढ़े ही नहीं, क्योंकि उनको पता था कि इंडिपेंडेंट डायनेस्टीज बन चुकी हैं और इनको हराना उस समय थोड़ा सा यहाँ पर आपको मुश्किल था। तो ये बात हुई मलिक अहमद आपको रजा की। अब इसके टाइम पर इसने सबसे इंपॉर्टेंट काम किया कि इसके टाइम पर इसने अपने राज्य में एग्रीकल्चर डेवलपमेंट करना स्टार्ट किया, क्योंकि ये जो पूरा बुरहानपुर वाला रीजन है ये ब्लैक सॉइल वाला रीजन है, काली मिट्टी वाला रीजन और नर्मदा के किनारे वाला रीजन है, तो डीप ब्लैक सॉइल, गहरी काली मिट्टी मिलती। ज्योग्राफी थोड़ी घुसा दिया करो आंसर राइटिंग करने में कि लिखना है आपको farooqui dynasty आ गई या the development of agriculture in Malwa, ऐसा कुछ करके हो गया, तो बहुत सारी जगह कनेक्ट होगा कि भाई मलिक महमद रजा ने एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के लिए काम किया, या उधर महमूद खिलजी हैं मालवा में, उन्होंने एग्रीकल्चर डेवलपमेंट का काम किया। तो एग्रीकल्चर की कभी एमपी में बात हो तो इतिहास की चीज़ें थोड़ी घुसा दिया करो अगर ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है तो। तो एग्रीकल्चर के लिए स्पेशली उन्होंने कपास की जो खेती है उस खेती को कराना स्टार्ट किया। और उसके बाद इन्होंने जो दिलावर खां गौरी है मालवा के, तो उन अपने बेटी की शादी उसकी बेटी से यहाँ पे करवाई है ना। सो उसके बेटा जो था और दिलावर खां की बेटी थी, तो इनके बीच में शादी संबंध स्थापित किए ताकि दोनों जो फैमिली थी वो शुरू से एक हो गई, क्योंकि दोनों लगभग वही तुगलक के समय पे एक साथ थे, फिर अलग अलग आपको हुए। तो ये था कि चलो ठीक है, दोनों साम्राज्य यहाँ पर एक साथ यहाँ पर आपको शासन आपको करेंगे, तो दोनों यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर आपको मिल जाते। तो ये मलिक अहमद रजा जो है उनके टाइम पर तमाम चीजें हुई। ओके, उसके बाद इनका जो बेटा था उसका नाम था मलिक नसीर खां। तो नसीर खां राजा बना 1399 से लेके फोर्टी फोर तक। अब ये माना जाता है कि ये एक तरीके से पूरी तरह से इंडिपेंडेंट राजा है, इसको कोई दिक्कत नहीं। वैसे मलिक अहमद रजा ही पहला राजा था, लेकिन ही वॉज कंप्लीटली इंडिपेंडेंट राजा, जिसको उधर तुगलक वुगलक से इनसे कोई मतलब नहीं, तैमूर से कोई मतलब नहीं। और इसके टाइम पर जो जो ये असीरगढ़ वाला जो फोर्ट था, इस फोर्ट में एक अधिकारी हुआ करता था, उसका नाम था असा अहीर। तो माना जाता है कि असा अहीर जो है वो यहाँ का फोर्ट फोर्ट्रेस था, ये यहाँ का किलेदार था और एक तरह से इंडिपेंडेंटली वो किले को ओन करता था उस समय पे। तो आ, उसको उन्होंने छल से उस किले को जीत लिया, क्योंकि इस किले को जीतना बड़ा मुश्किल था। तो कहा जाता है कि छल से उसने इस किले को यहाँ पर आपको जीत लिया और उसके बाद इसने फिर असीरगढ़ को अपना कैपिटल बनाया। अभी बुरहानपुर सिटी बना नहीं है, बुरहानपुर का स्टैब्लिशमेंट नहीं हुआ है, अब होना स्टार्ट होगा। तो उसने असीरगढ़ के अप, को अपना किला बनाया और उसके साथ में बुरहानपुर जो सिटी है उसका स्टैब्लिशमेंट करना, उसका स्टैब्लिश करना आपको स्टार्ट किया। तो अब ये बोल सकते हैं कि मलक मलिक अहमद नसीर जो है, मलिक नसीर खान जो है, ये बुरहानपुर शहर का एक तरह से संस्थापक आपको हो गया। छोटा मोटा गाँव होगा उस समय पे, छोटी मोटी सिटी होगी, लेकिन मेन जो डेवलपमेंट किया बुरहानपुर में, बिल्डिंग्स वगैरह बाकी चीजें हैं, वो आपके मलिक जो नसीर खान है उनके द्वारा यहाँ पर आपको किया गया। तो शुरू में तो ये असीरगढ़ को अपना कैपिटल बनाता है और फिर बाद में जो बुरहानपुर को अपनी जो राजधानी है, बुरहानपुर को अपनी राजधानी यहाँ पर आपको बनाता है। अब उसके टाइम पर कई सारे जो हमले हैं वो भी उनके ऊपर आपको है। स्पेशली इन्होंने जो थालनेर है तो थालनेर पे आपको कैप्चर किया, क्योंकि थालनेर वाला रीजन इनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पे था। तो जो सुल्तान होशंग शाह गोरी थे, दिलावर खां के बाद जब होशंग शाह आए, रिश्तेदार थे इनके, तो इन्होंने मिलके जो थालनेर है, थालनेर के किले को कैप्चर किया, वहाँ के फोर्ट को कैप्चर किया और वहाँ के जो राजा थे उसका नाम था मलिक इख्तियार। तो मलिक इख्तियार या वहाँ का जो सूबेदार था मलिक इख्तियार, तो उसको जाके इन्होंने आपको अरेस्ट कर लिया, उसको जाके पकड़ लिया। तो थालनेर जैसा बड़ा किला, जैसे जैसे हमारे कलिंजर इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश में, उसी तरीके से वहां पर उस समय पे थालनेर का किला इंपॉर्टेंट हुआ करता था। तो इस तरीके से जाके थालनेर के ऊपर ये कैप्चर कर लेते हैं और इस रीजन को अपने अधीन ले लेते हैं। उसके बाद मलिक अहमद रजा जो थे, ये जितने भी मतलब जो फारूकीज थे या आपके खिलजीज या गौरीज थे, ये सब एक्चुअली अफगान्स थे। He was also the Afghan. तो अफगान के अंदर जो संत परंपरा है या जो सूफी परंपरा है, तो सूफी परंपरा अफगानों में काफ़ी हुआ करती थी। तो इस तरीके से इनकी जो सूफी परंपरा है, तो सूफी परंपरा में इनके जो गुरु थे उनका नाम था शेख जैनुद्दीन खान। तो शेख जैनुद्दीन जो है वो इनके गुरु थे। और ये जब उनको पता चलता है कि उनका शिष्य भैया राजा यहाँ पर आपको बन गया है, सल्तनत एस्टैब्लिश होगी, तो जो शेख जैनुद्दीन है वो बुरहानपुर आ जाते हैं इनसे मिलने के लिए। साथ ही इनके एक और गुरु थे, क्या नाम, उनका नाम था शेख संत बुरहुद्दीन, दौलताबाद के थे। तो ये सब सूफी संत हैं। तो इनके यहाँ पर सूफियों की बड़ी परंपरा, मालवा में भी बताया था सूफी परंपरा, साथ में यहाँ पर भी सूफी परंपरा थी। तो दो इनके जो गुरु थे, शेख जैनुद्दीन और संत बरहुद्दीन, ये दोनों मालवा आपको आ जाते हैं। और उनके बाद इन्हीं की याद में उन्होंने दो शहरों का एस्टेब्लिशमेंट किया। एक शहर उसने बनाया, इट्स कॉल्ड द जैनाबाद, और एक शहर उसने बनाया उसका नाम है बुरहानपुर। तो ये जो ताप्ती नदी थी, तो ताप्ती नदी के आसपास के रीजन में, ताप्ती नदी के आसपास बुरहानपुर और जैनाबाद दो शहर बनाए। अभी भी बुरहानपुर के अंदर एक जगह है जैनाबाद, तो संत जैनुद्दीन के नाम से जैनाबाद और बुरहुद्दीन के नाम से उसने बुरहानपुर जो शहर है उस शहर का आपको एस्टैब्लिशमेंट यहाँ पे। तो दो बड़े जो शहर हैं वो उन्होंने 1407 के आसपास, 1407 1408 में इनका एस्टैब्लिशमेंट आपको किया। उसके बाद इन्होंने और भी कई सारे एरिया, जैसे उन्होंने खानदेश और मालवा जो है इनके साथ में मिलके इन्होंने एक गलती कर दी कि इन्होंने मिलके मतलब आपके मलिक नसीर खान और सुल्तान होशंग शाह, इन दोनों ने मिलके गुजरात स्टेट का या गुजरात जो थे उनकी एक जगह थी उसका नाम था सुल्तानपुर करके, तो इन दोनों ने मिलके सुल्तानपुर के ऊपर आपको अटैक कर दिया। अब ये इनकी एक बड़ी गलती मानी जाती है कि यार ये अगर हमला नहीं करते तो गुजरात का राजा भड़कता नहीं उस समय पे, अहमद खान वगैरह, फिर अहमद खान से लेके तो बहादुर खान, बहादुर शाह तक लगातार हमला करते रहे। तो इन लोगों ने मिलकर सुल्तानपुर पे हमला कर दिया। जबकि इसके पहले एक, एक जगह मैंने पढ़ा था एक हिस्ट्री की किताब में, शायद सदी बिपिन चंद्रा या सतीश चंद्रा में लिखा हुआ है कि इनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था इन लोगों के बीच में, दिलावर खां और मलिक अहमद रजा और इन सब के बीच में, कि हम एक दूसरे पे हमला नहीं करेंगे, बट ऐसा हुआ नहीं और उस चीज़ को इन्होंने स्टार्ट किया। और उसके बाद कहा जाता है कि होशंग शाह के ऊपर फिर आपके मालवा ने हमला करना शुरू किया। तो ये उनका पहला ऐसा हमला था जिन्होंने सुल्तानपुर को यहाँ पर आपको अटैक कर लिया। उसका 1435 में जो नसीर खान है ये गोंडवाना के राजा के साथ आपको मिलते हैं और साथ में कुछ दूसरे जो बहमनीज हैं उनसे मिलते हैं और जाके बरार पे कब्जा बरार पे कब्जा कर लेते हैं। अब बरार मतलब बहमनी का इंपॉर्टेंट पोर्ट था, बड़ा इंपॉर्टेंट शहर था। खैर उस समय बहमनीज एक सिंगल डायनेस्टी हुआ करती थी, सिंगल डायनेस्टी हुआ करती थी, लेकिन उसके बावजूद भी आ, उनका फोर्ट तो उनका इंपॉर्टेंट फोर्ट है। तो गोंडवाना के राजा के साथ में और बहमनी के कुछ दूसरे जो सूबेदार वगैरह थे जो उनसे नाराज थे, उन लोगों के साथ में मिलके ये बुरहानपुर के किले पे आपको हमला कर देता है, मतलब सॉरी ये बरार के किले पे हमला करके बरार को कैप्चर कर लेता है। तो ये एक बड़ी गलती थी इनकी कि उन्होंने बरार को भी कैप्चर कर लिया। खैर बदला तो लेंगे, तो बरार उनके कब्जा में, सुल्तानपुर उनके कब्जे में, तो ऐसे कई सारे रीजन जो है वो आपको कैप्चर आपको कर लेता है। और उस समय पे जो बुरहानपुर का जो उसका बरार जो बहमनी गवर्नर था आपका बुरहानपुर का, उसका नाम था इट्स कॉल मतलब एक जगह थी वहां पे, इट्स कॉल्ड द नरनाला करके। तो बहमनी का जो गवर्नर था वो वहां से नरनाला करके जो जगह है वहां भाग जाता है। नरनाला उनका एक बड़ा इंपॉर्टेंट फोर्ट था, एक हिंदू राजा के नाम पे नरनाला फोर्ट बना है जो अभी के समय पे अकोला के अंदर है। तो बहमनी गवर्नर जो है वो गवर्नर यहाँ से भाग जाता है। उसके बाद जब बहमनी राजा को पता चलता है कि हमारे ऊपर हमला हुआ है, हम पे बहमनी पे हमला हुआ है, जिनके जिन पे हमला करने की तुगलकों की हिम्मत नहीं थी, उनके ऊपर <laughs> ये छोटे से राजा ने हमला कर दिया, उसका दिमाग खराब होता है। तो वहां का जो सुल्तान था इट्स अलाउद्दीन अहमद शाह सेकंड, वो अपनी आर्मी लेके इनके ऊपर आपको हमला करता है और हमला करके उसका एक सूबेदार था, बड़ा स्ट्रांग व्यक्ति था, उसका नाम था इट्स मलिक उत तुजार। तो मलिक उत तुजार जो है वो लेके आता है। सबसे पहले एक जगह थी उसका नाम था रोहनखेड़ा, तो रोहनखेड़ा घाट में उसको डिफीट करता है। फिर उसको भगाते भगाते कहाँ से, नरनाला के वहां से भगाते, जहां से कैप्चर किया था बरार से, बरार से भगाता भगाते पहले तो ये रोहना जो ये है इट्स कॉल्ड रोहनखेड़ा जो घाट है वहां तक लेता है, वहां से भगाते भगाते उसको बुरहानपुर में लाता है और बुरहानपुर में ला के पहले उसके सामने पूरी सिटी को लूटता है, पूरे शहर को लूटता है। उसके बाद उसकी वहीं पर हत्या कर देता है, वहीं पर आपको मार देता है और पूरा शहर उसका कैप्चर आपको कर लेता है, पूरा शहर उसका कंट्रोल आपको कर लेता है। और एक जगह है इट्स कॉल्ड द लालिंग करके एक जगह है, अभी के टाइम पर धुले के अंदर आपको लोकेटेड, तो वहां पर फिर इनके बीच में एक और युद्ध होता है जिस युद्ध में उसको यहाँ पर आपको समाप्त कर देता है। तो इस तरीके से उसकी मृत्यु हो जाती है। और फिर बाद में उसको जो थालनेर था, तो थालनेर में जाके उसको यहाँ पर आपको उसको बोलते हैं कि उसको यहाँ पर आपको दफनाया गया। तो थालनेर में उसको दफना दिया गया। इसकी वो हमले के कारण पूरा बुरहानपुर शहर भी लूट गया और जो एरिया उन्होंने जीता था वो तो हार ही गए बहमनीज ने, और एरिया इनका कैप्चर कर लिया। फिर अगले राजा बनते हैं, उनका नाम है मीरन आदिल शाह फर्स्ट। और ये फिर जब गुजरात का हमला इनके ऊपर हुआ तो गुजरात के राजा जो थे, सुल्तान थे वहाँ के, उन्होंने इनके ऊपर हमला कर दिया। एंड रीज़न वाज दैट कि उन्होंने सुल्तानपुर पे कब्जा किया था, तो उसने होशंग शाह को तो पकड़ के हराई हराया, साथ में इन पे भी हमला कर लिया। तो इन्होंने तो उसकी सॉवरेनिटी एक्सेप्ट कर ली कि भाई साहब मैं तुम्हारे अधीन हूँ, मुझे मत मारो, मैं गरीब आदमी, जो भी किया पिताजी ने किया वो मैं क्यों भुगतूँ। तो ये जो गुजरात के जो सुल्तान है वो इनके अधीन आपको आ जाते हैं। तो इस तरीके से ये उनके अधीन आते हैं और बाद में फिर बुरहानपुर में ही गुजरात के जो राजा है वो उनको असेसिनेट कर देते हैं, इनकी हत्या कर देते हैं और उसके बाद थालनेर में ही इसका अंतिम संस्कार वगैरह आपको किया जाता है। फिर अगले जो राजा बनते हैं उनका नाम है मीरन आदिल शाह सेकंड। वो फर्स्ट था, ये मीरन आदिल शाह सेकंड है एंड ही रूल फ्रॉम 1451 से लेके 1501, 1457 से लेके 1501 तक यहाँ पर आपको शासन करते हैं। बीच में देखना पड़ता है रिकॉर्ड हो रहा है नहीं हो रहा है, क्योंकि एक दो बार चोट हो चुकी है मेरे साथ। ठीक है, तो अगले जो राजा बनते हैं उनका नाम है मीरन आदिल शाह सेकंड। तो ये दूसरे इंपॉर्टेंट आपको, ये बड़े इंपॉर्टेंट आपको राजा है। अब इनके टाइम पर क्या है कि जो बुरहानपुर वाला जो पूरा फोर्ट है, अब समय आ चुका है आपका 1501 तक का, और इस समय पे और भी कई सारे की और भी कुछ दूसरे अटैक्स वगैरह की संभावना रहती है। तो उस समय यहाँ पर क्या करता है, उस समय बुरहानपुर का जो पूरा सिटी है, तो बुरहानपुर सिटी में स्पेशली ये आसपास उसकी चार दीवारी बना देता है, उसको बोलते हैं मालीगढ़ जो फोर्ट है इनका, तो द वॉल ऑफ मालीगढ़ कहा है, मालीगढ़ की दीवारें कहा जाता है। तो बुरहानपुर का जो फोर्ट है, किला है जो उसने बनाया था, और पहले भी कुछ किले थे इनके, तो उस मेन जो किला, इसको शाही किला बोलते हैं, अभी भी है बुरहानपुर में, उस किले के आसपास ये चार दीवारी बना देता है जिसको मालीगढ़ की दीवारें कहा जाता है। तो वो दीवार बना के पूरा एक बोलते हैं ना कि एक फोर्ट सिटी या एक एक, एक किले की दीवारें हैं, वो दीवारें यहाँ पर आपको बनाता है, जिससे जो बुरहानपुर है वो फॉरेन अटैक से, विदेशी जो कोई भी हमला है उस हमले से यहाँ पर एक तरीके से ये प्रोटेक्ट यहाँ पर आपको हो जाता है। और उसी के साथ में उसी समय पे जो बुरहानपुर है वो आर्ट एंड कल्चर का भी इंपॉर्टेंट सेंटर बनता है। स्पेशली ये दो चीज़ों के लिए जाना जाता था। एक तो जाना जाता था अपने कॉटन के लिए, क्योंकि बुरहानपुर का रीज़न था कॉटन तो बढ़िया यहाँ पर आपको होगा ही होगा, तो पहला तो ये रीज़न कॉटन के लिए, या बोलते हैं आपका जो जो सूत का कप या जो कपास है, कपास के लिए जाना जाता था। और उसके बाद मुस्लिम्स में शुरू से एक ट्रेडिशन था कि गोल्ड और सिल्वर की जो जरी वाले वायर होते हैं तो उनसे कई सारी चीज़ें आपको बनाई जाती। तो गोल्ड और जरी के जो नक्काशी वाले वायर हैं, गोल्ड और सिल्वर के वायर की कई सारी जरीदार चीज़ें जो हैं वो बनाई जाती है। जैसे ये चीज़ भोपाल में भी होती थी, भोपाल के अंदर जो भोपाली बटुआ है वो बेसिकली इसी प्रकार से गोल्ड सिल्वर के जो वायर हैं उनसे बनाया जाता था। फिर और भी उसको गोटेदार वर्क बोलते, गोटा वर्क बोलते, तो वो गोटेदार वर्क यहाँ पर आपको होता था। जो आप आगरा जाओगे या आप और भी फतेहपुर सीकरी वगैरह जाओगे वहाँ पर भी इस तरह की चीज़ें मिल जाएंगी। जो स्पेशली जो मुगल्स या उसके पहले जो मुस्लिम जो इन्वेडर्स थे वो परंपरा अपने साथ लेके आए थे। तो भोपाल में भी वो परंपरा थी और यहाँ पर भी, तो यहाँ पर ये एस्टैब्लिश हुआ। उसके बाद बुरहानपुर अपने नृत्य के लिए जाना जाता था, तो यहाँ पर दरबारों के अंदर बहुत सारे ऐसे डांसर्स हुआ करते थे, फीमेल डांसर्स थी, मेल डांसर्स थे जो यहाँ पर नृत्य करते थे। तो अपनी नृत्य परंपराओं के लिए भी बुरहानपुर बड़ा जाना जाता था, ठीक है। तो उनके टाइम पर ये सब चीज़ें शुरू हुई और उसके साथ एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग स्टेशन बन गया, एक व्यापारिक केंद्र यहाँ पे बन गया, क्योंकि बैटल वगैरह में जनरली जो भी जो भी किसी का बैटल आया, किसी का मतलब आर्मी आया, तो वो आर्मी यहाँ पर रुकता था। अब ऐसा नहीं था कि बुरहानपुर था तो कोई जा नहीं सकता था यहाँ से, तो किसी को कहीं हमला करना है, नॉर्थ से साउथ जाना है, साउथ से नॉर्थ आना है, तो जो भी व्यक्ति नॉर्थ से साउथ और साउथ से नॉर्थ आता था वो बुरहानपुर होके आता था। और बुरहानपुर के राजा उन पे अच्छा खासा जो टैक्स है, अच्छा खासा कर है, वो उन पे लगाते थे। तो टैक्स भी देना पड़ता था लोगों को अच्छा खासा। फिर अगर कोई राजा आर्मी लेके आया तो आर्मी भी यहाँ पे स्टेशन करती थी, फिर यहाँ से आगे बढ़ती थी, तो आर्मी के स्टेशन यहाँ पे होते थे, तो आर्मी का खाना पीना वगैरह है, उससे बुरहानपुर एक बड़ा इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग स्टेशन बन गया। तो व्यापार का एक इंपॉर्टेंट केंद्र बन गया, क्योंकि एक तो वही गेटवे था एक तरह से साउथ का या नॉर्थ का, दोनों तरह का बोल सकते हैं, डेक्कन का हम बोलते हैं, डेक्कन का गेटवे हो गया वो था। और साथ में उसके साथ में व्यापार भी डेवलप हुआ, बड़ी बड़ी सेनाएं यहाँ पर आपको पड़ी रहती थी, तो उन सेनाओं के का खर्चा भी होता था, तो उसके लिए भी इनको पैसा वगैरह मिलता था। तो इस तरीके से बुरहानपुर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट फोर्ट के रूप में आपको स्टैब्लिश हो गया। उसके बाद इन्हीं के समय पे तो आपके जो गोंड राजा, उस समय गोंड या मंडला वाले राजा थे, तो उनके ऊपर ही हमला आपको करता है, गोंड राजाओं पे हमला करके फिर मंडला पे आपको हमला करता है। और उसके बाद जो मीरन आदिल शाह सेकंड है, ये अपना जो विजय अभियान है ये झारखंड तक ले जाता है। तो झारखंड तक जाके झारखंड के आसपास की रीजन है उनको कैप्चर करता है कि यहाँ से मतलब यहाँ से आपके मंडला मंडला निकल के उधर छत्तीसगढ़ वाले रीजन हो गए, सीधा झारखंड पहुंच जाता है और अपने आप को टाइटल देता है, the title is called the Shah Jharkhand. तो अपने आप को शाह झारखंड का टाइटल देता है, क्योंकि इतना सारा किला उसने कैप्चर किया, सब कुछ चीजें कैप्चर की, तो he got the title of the Shah Jharkhand title होता है। और उसके बाद में फिर uh, जैसे इसके पहले जो आदिल शाह थे, तो uh, जो फर्स्ट वाले थे, तो उन्होंने तो गुजरात की सॉवरेनिटी एक्सेप्ट कर ली थी, ये अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं कि मैं नहीं दे रहा टैक्स तुमको, और गुजरात के राजा को टैक्स देने से मना कर देते हैं। लेकिन उसके बाद फिर गुजरात के राजा फिर से इनके ऊपर 1498 में अटैक करते हैं और उसके बाद आदिल खान जो है उनको फिर से टैक्स देना यहाँ पर आपको शुरू कर देता है। तो मतलब था ना कि अब इंडिपेंडेंट हो गया, अब कहाँ हमला करेगा, लेकिन उसको तो टैक्स चाहिए था गुजरात के राजा को, उसने हमला करके फिर से टैक्स वसूल करना शुरू किया और 1501 में इनकी डेथ होती है। और वहीं पर दौलत मैदान करके एक जगह है वहाँ पे, जो उनका एक बोलते हैं ना एक शाही वो है, ग्रेवयार्ड है वहां पर इनको आपको दफनाया जाता। अब इनके दरबार में कई सारे जाने माने स्कॉलर, कई सारे जाने माने सूफी संत थे, जैसे कुतुब मौलाना शाह बुखारी, कुतुब मौलाना उल मरीफ, सैयद कमलुद्दीन, सैयद जलालुद्दीन, ऐसे कई सारे जो इंपॉर्टेंट लीडर, इंपॉर्टेंट जो आपके बोल सकते हैं कि सूफी संत थे, वो इनके दरबार में हुआ करते थे। ठीक है, अब आदिल शाह सेकंड जो है, इसके बाद जो मीरान आदिल शाह सेकंड, उनके बाद इनका जो बेटा है दौद खान, तो दौद खान यहाँ पर आपको राजा बनता है और दौद खान थोड़ा सा कमजोर राजा था। तो इसके टाइम पर क्या होता है कि इसके दरबार में इसके दो और भाई थे, उसका नाम था हुसैन अली और यार अली। तो हुसैन अली और यार अली, तो इनकी मदद से ये अपना जो अंपायर है, इनकी मदद से अपना साम्राज्य स्थापित करता है। कमजोर राजा था तो सपोर्ट करने के लिए दो तीन लोग चाहिए, तो उनकी हेल्प से अपना शासन यहाँ पर आपको चलाता है। उसके बाद जो हुसैन अली हैं, दो है ना, हुसैन अली और यार अली, तो हुसैन अली जो है उसको ये अपना वजीर अपॉइंट करता है और उसको मलिक हिसान उद्दीन, मलिक हिसान हिसाम उद्दीन का जो टाइटल है, ये टाइटल आपको देता है कि उसको हुसैन अली जो बड़ा भाई था, तो मतलब ये सबसे बड़ा था, फिर दो छोटे और थे, उसमें सबसे छोटों में सबसे बड़ा हुसैन अली था। तो हुसैन अली को ये टाइटल आपको देता है, the title is called Malik Hisanuddin, और अपना वजीर नियुक्त करता है। क्वेश्चन आ जाएगा डायरेक्ट यहाँ से कि भैया वजीर किसको नियुक्त किया। मैं शायद उस पर फोकस नहीं कर पाता कि कहाँ से क्वेश्चन आता है, बट जितने भी फैक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं यहाँ से कहीं से भी क्वेश्चन आपको बन सकता है। तो मैं उसको बहुत ज़्यादा बोलते ना कि उसको बहुत ज़्यादा टारगेट नहीं करना चाहता कि यहाँ से बन सकता है। आप पढ़ें पूरा कंटेंट, पीडीएफ तो आपको मिल ही जाती है, पूरा कंटेंट आप पढ़ें और आप समझें, आप खुद समझने की कोशिश करें कि कहाँ से प्रश्न बन सकता है। ठीक है, क्योंकि प्रश्न कहाँ से बन सकता है ये बताना बड़ा आसान है। मैं बोलूंगा कि हाँ भाई आ, आ, इसके अंदर कौन से, तो ये मैंने बोल दिया कि हुसैन अली और या, यार अली जो है इनको बुरहानपुर का या इनको खानदेश का सैयद ब्रदर कहा जाता है, दे सकते हैं ना, टीचर दे देते हैं कुछ भी पदवी उठा के, बट ये काम इतिहासकारों का, ये काम कई बार टीचर कर देता कि ये क्या कौन है, सैयद ब्रदर ऑफ बुरहानपुर आपका हो गया या खानदेश का सैयद ब्रदर हो गया, तुम बोले हाँ हाँ सही बोल रहे हैं सर, वहां भी ऐसा हुआ था, यहाँ भी ऐसा हुआ, यू कैन रिलेट दैट, है ना। बट तुमने लिख दिया, तुम जाके मेंस में लिख के आ गए और मेंस में लिख दिया और वहां पर जो चेक करने वाला बैठा वो निकला हिस्ट्री का प्रोफेसर, और एमपी में अगर हिस्ट्री का प्रोफेसर है तो मालवा और इन पे या जो भी मतलब अपना पूरा मध्य प्रदेश का इतिहास है उसमें तुम उसका स्ट्रॉन्ग होल्ड है, है ना। मतलब जहाँ पे तुम्हारा नॉलेज या मेरा नॉलेज खत्म हो जाता है, मेरा तुम्हारा हम सबका कंबाइंड नॉलेज जहाँ पे खत्म हो जाता है वहां से उनका नॉलेज शुरू होता है, उनको सब पता होता है। बड़े पहुंचे हुए टीचर होते हैं, सालों का एक्सपीरियंस होता है उनको, बड़ी बड़ी किताबें लिखी होती है, उनको बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो ऐसे <laughs> आपने दे दिया कि सैयद ब्रदर ऑफ मध्य प्रदेश का बुरहान खानदेश करके, वो चटक गया, बोला ऐसा तो कुछ लिखा ही नहीं किसी ने, ये टाइटल कहाँ से दे दिया। तो जितने भी टाइटल है ये किसी ने दिए हैं, ऐसे बड़े बड़े इतिहासकारों ने दिए हैं, तो हमको इतिहासकार नहीं बनना है। तो यू कैन फाइंड आउट कि कहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। उसके बाद uh, दौद खान जो है ये आगे जाके अहमदनगर पे अटैक करता है। अहमदनगर क्या है, वही बहमनीज का एक इंपॉर्टेंट रीजन था, वहां पर हमला करता है और वहां पर हमला करके उसको कैप्चर करने की आपको कोशिश करता है। और उसके लिए जब इसके ऊपर रिटेलिएशन होता है, फिर से आपको हमला होता है, तो उस समय पे फिर मालवा के जो सुल्तान थे उनसे आपको मदद लेता है और उन मतलब उनसे मदद लेके अपने आप को प्रोटेक्ट करने की यहाँ पर आपको कोशिश करता है। और बाद में फिर जो अहमदनगर के राजा जो हैं ये इसको अपने अधीन ही कर लेते कि भाई साहब तुमने हम पे हमला किया, अब तुम भुगतो। तो ये हमला करके हार जाते थे, फिर उनकी सोवनिटी एक्सेप्ट कर लेते थे। तो दौद खान ने फिर बाद में जो वहाँ के राजा जो थे अहमदनगर के, उनकी सोवनिटी उसने बाद में एक्सेप्ट कर ली थी, है ना। तो कुछ समय तक रहा। अगले राजा जो बनते हैं उनका नाम है गजनी खान। और गजनी खान जो है उसके बाद ये राजा आपको बनते हैं। और गजनी खान जो है वो बेसिकली सिर्फ दस दिन के लिए यहाँ पर आपको राजा बनता है। और उनके दरबार में ही उनका एक व्यक्ति था, हिसानुद्दीन था भी, उसने उसको पॉइजन देके, जहर देके उसको आपको मार देता था। दस दिन के लिए गजनी खान जो है वो गजनी खान यहाँ पर आपको राजा बनता है। फिर अगला राजा बनता है आलम खान। और आलम खान जो है ये बेसिकली अहमदनगर और बरार के जो राजा थे, वहां के जो सुल्तान थे, उनकी मदद से राजा बनता है। क्योंकि एज you know कि इसके पहले दौद खान जो है उसने तो इस रीजन पे कैप्चर कर ही चुका था, वो उसका एक इंडिपेंडेंट एरिया बन ही चुका था, तो मतलब उसके सोवनिटी दौद खान एक्सेप्ट कर ही चुका था। तो ये उसकी, ये दोनों मिलके अहमदनगर और बरार दोनों मिलके राजा बनाते हैं, क्योंकि उनको पता था लगातार ये लोग हमला करते हैं हमारे ऊपर, कभी बरार पे कर रहे हैं, कभी अहमदनगर पे कर रहे हैं, एक बार इनको पकड़ो और इन पे कब्जा कर लो और अपने ही राजा बना दो। तो ये उस तरीके से वो उनका राजा उनको यहाँ पर आपको आलम खान को यहाँ पर आपको डिक्लेयर कर देता है, ठीक है। फिर बाद में जो गुजरात के जो सुल्तान थे महमूद शाह फर्स्ट, वो उस पर गद्दी पे बैठाने से उसको मना यहाँ पर आपको कर देते हैं। और उसके बाद फिर आपके जो आदिल शाह है तो वो आदिल शाह को गद्दी पे बैठाते हैं, क्योंकि ये भी दुश्मन, ये दोनों के दुश्मन है, बहमनीज भी विरोध में है और ये भी हैं गुजरात के सुल्तान, दोनों भी एक दूसरे के दुश्मन है। दोनों चाहते हैं कि बुरहानपुर पे उनका जो कंट्रोल या उनका जो नियंत्रण है, दोनों का नियंत्रण यहाँ पर आपको हो सके। तो ये चाहते थे कि इनका दोनों का जो नियंत्रण है, दोनों का जो कंट्रोल है, दोनों का कंट्रोल उसके ऊपर आपको हो, और उस कंट्रोल को गेन करने के लिए इनके बीच में इशू करते थे। तो जैसे ही बुरहानपुर इनका इसको राजा यहाँ पर आपको बनाया तो ये भैया विरोध कर देते हैं, ये बोलते हैं नहीं हम तो चाहते हैं कि आदिल शाह जो है उसको राजा बनाया जाए। और उसके बाद में फिर गुजरात के राजा उस डिस्प्यूट को जीत जाते हैं और उसके बाद जो मीरन आदिल शाह थर्ड है वो अगले राजा यहाँ पर आपको बनते हैं। तो with the help of Gujarat, Gujarat के जो किंग थे महमूद शाह, उनकी मदद से फिर आदिल शाह जो थर्ड था उसको राजा बनाया जाता है फिफ्टीन थर्टी नाइन, पंद्रह सौ नौ के अंदर। और उसके बाद ये महमूद शाह फर्स्ट जो है वो उनको गद्दी पे बैठा देते हैं और उसके साथ में ये थालनेर पे भी गद्दी पे आपको बैठता है। And he adopt the title of the Azim Humayun, है ना। आजम हुमायूं टाइटल वाले कई सारे जो लोग हैं, कई सारे लोग आपको मिलेंगे, उसमें से एक ये आजम हुमायूं का जो टाइटल है वो टाइटल आपको अडॉप्ट करता है। कई सारे लोगों ने टाइटल आपको अडॉप्ट किया है, तो उसमें से एक जो है वो मीरन आदिल शाह थर्ड था, जिसने आपके आजिम हुमायूं का जो टाइटल था, ये टाइटल उसने आपको अडॉप्ट किया, ठीक है। उसका 1517 के अंदर जो मुजफ्फर शाह थे वो फिर से यहाँ पर कैंपेन लेके आते हैं और उस मुजफ्फर शाह के कैंपेन में अगेंस्ट राणा सांगा, जो चित्तौड़ में जो आपका बैटल हुआ था, तो उसके खिलाफ आपको घरोली पे हमला करते हैं, मेदिनी राय भी उसके साथ में था। तो 1507 में मुजफ्फर शाह के साथ में आदिल जो शाह थर्ड थे, ये मिलके राणा सांगा के खिलाफ कैंपेन, मेदिनी राय के खिलाफ कैंपेन, तो तमाम कैंपेन यहाँ पर आपको करते हैं। उसके बाद समय आता है 1520 से लेके 1537 का, जहां पर मिरन मोहम्मद शाह जो है वो राजा बनते हैं और ये अब समय आ चुका है जलालुद्दीन मोहम्मद बाबर का। तो बाबर का अटैक ऑलरेडी इस समय पे आपको हो चुका है। 1532 में जो मीरन मोहम्मद जो है वो आपको जो बहादुर शाह हैं, बहादुर शाह कहाँ के राजा हैं? बहादुर शाह राजा हैं आपके आपके गुजरात के राजा, और बड़ा स्ट्रॉन्ग राजा था जिसकी हुमायूं के साथ डिस्प्यूट चलता था, जिसने आपके क्या नाम है आपका जो चित्तौड़ है, चित्तौड़ पे हमला करा था जब कर्णावती की डेथ हुई थी हुमायूं उसके पीछे, तो वो जो बहादुर शाह है, तो ये बहादुर शाह और दोनों मिल जाते हैं और ये लोग मिलके मालवा और चित्तौड़ पे हमला कर देते हैं। क्योंकि आपको याद होगा ना कि मालवा के ऊपर बहादुर शाह का हमला होकर बहादुर शाह ने मालवा को कैप्चर कर लिया और मालवा को कैप्चर करके जाता है चित्तौड़ में। तो उस युद्ध में, उस पूरी कैंपेन में, उसका जो पूरा जो विजय अभियान था, उस विजय अभियान में इसके साथ में जो मीरन मोहम्मद शाह था वो भी अपनी आर्मी लेके साथ में था, वो भी भागीदार था इसके लिए बराबर, जो भी चीज़ें यहाँ पर आपको हुई, तो ये दोनों मिलके वहाँ पर आपको हमला करते हैं। और बाद में जब 1530 में तो बाबर की डेथ ही हो गई, फिर 1534 में हुमायूं जो है वो हुमायूं फिर जब मध्य प्रदेश के रीजन में आता है, मालवा पे कब्जा करता है, तो जब हुमायूं मालवा पहुंचता है तो उस समय पे जो मीरन मोहम्मद शाह और आपके बहादुर शाह वगैरह ये सब चित्तौड़ में थे। चित्तौड़ में जो द सेग ऑफ चित्तौड़ इन्होंने किया था, जहां पर कर्णावती जो रानी कर्णावती रानी कर्णावती जी थी उनका जौहर हुआ था उस समय पे। तो उस समय पे हुमायूं हमला करता है और हुमायूं के सामने सरेंडर कर देता है कि तुम मालवा रख लो यार, मुझे नहीं चाहिए मालवा। तो मालवा के इनको सौंप देता है और वापस उस हमले को कंप्लीट करके चित्तौड़ के वापस अपने गुजरात चला जाता है। और उस समय मतलब हुमायूं उसको जाने भी देता है। और उस समय पहली बार हुमायूं और जो आपके मीरन मोहम्मद शाह है इनकी मुलाकात भी होती है, इनकी एक तरह से इनका एनकाउंटर भी यहाँ पर आपको होता है। उसके बाद ये पूरा जो रीज़न है, तो ये रीज़न के ऊपर कैप्चर आपको होता है। और उस समय जो शेर बाद में जब शेरशाह यहाँ पर आपको आया तो अब यहाँ से तो आ, क्या नाम है आपका जो हुमायूं है वापस चला जाता है, क्योंकि हुमायूं मालवा जीतता है, फिर उसके बाद गुजरात जीतता है, गुजरात वगैरह जीतने के बाद बहादुर शाह को डिफीट करता है आगे जाके। और उसके बाद उसका जो भाई था हुमायूं का, उसका नाम था अस्कारी, तो अस्कारी को मालवा छोड़ता है, मालवा गुजरात का सूबेदार बनाता है और यहाँ से निकल जाता है, क्योंकि उस समय उधर शेरशाह सूरी उसका एरिया कैप्चर कर रहा था, उधर दिल्ली और इधर, तो उसके डर के मारे ये फिर से वहां पर आपको वापस दिल्ली पहुंच जाता है। लेकिन वही बैटल ऑफ बिलग्राम और चौसा और ये सब लड़ने के बाद हुमायूं की पराजय हो जाती है और हुमायूं भारत छोड़ के भाग जाता है। उसके बाद ये पूरा जो एरिया है मालवा और ये चित्तौड़ और बुरहानपुर के आसपास का एरिया, ये पूरा एरिया आपके जो शेरशाह सूरी हैं उनके अंपायर में, उनके साम्राज्य में आपको आ जाता है। ठीक है, अब बहादुर शाह हार चुका है लेकिन मरा नहीं है, है ना, डिफीट नहीं हुआ है। तो बहादुर शाह तो भाग गया यहाँ से, मतलब गुजरात हार गया, यहाँ से आपको चला जाता है। और उसके बाद बहादुर शाह जो है जब शेरशाह सूरी के जब शेरशाह सूरी के टाइम पर, तो उस समय पे जो बहादुर शाह है वो फिर से गुजरात को कैप्चर कर लेता है। उसके बाद जो मीरन मोहम्मद शाह और जो मालवा के गवर्नर थे मल्लू खान, तो इनको भेजता है कि जाओ मालवा पे कैप्चर करके आओ, क्योंकि बहादुर शाह तो भाग गया, है ना। फिर ये बोलते कि चलो हम गुजरात पे कैप्चर कर लेते हैं, तो ये लोग मिलकर गुजरात पे कैप्चर करने की कोशिश करते हैं और साथ में मालवा और आसपास के रीजन जो है उसको भी ये लोग आपको बहादुर शाह जो था मालवा का राजा वो रीऑक्यूपाई यहाँ पे कर लेता। तो जो मीरन मोहम्मद शाह था जो यहाँ ये राजा है, साथ में मालवा का जो गवर्नर था मल्लू खान, इन लोगों को भेजता है। मल्लू खान के बारे में पढ़ा था हमने, तो ये लोग जाके मालवा को रिकैप्चर आपको कर लेते हैं और उसके साथ में मीरन मोहम्मद शाह जो है वो मांडू को कैप्चर कर लेता है, मांडू पे अपना नियंत्रण कर लेता है। तो कुछ समय पे मांडू के ऊपर जो मीरन मोहम्मद शाह थे, बुरहानपुर के या खानदेश के राजा थे, उनका भी कुछ समय तक यहाँ पर आपको कैप्चर आपको उनका कंट्रोल है, उनका नियंत्रण यहाँ पर आपको रहता है। और उसके बाद जब बहादुर शाह की जब डेथ होती है, मृत्यु होती है, तो उसके बाद जो ये अपने आप को गुजरात का राजा डिक्लेयर कर देता है मीरन मोहम्मद शाह का, I am the king of Gujarat. Mallu Khan तो उधर बैठा था मालवा में, है ना, कोई दिक्कत नहीं, वो वहां का सूबेदार था, तो मल्लू खान को सूबेदार बना देता और ये अपने आप को मालवा गुजरात का सूबेदार, मतलब गुजरात का सूबेदार होना बड़ी बात थी, तो ये अपने आप को कुछ समय के लिए गुजरात का सूबेदार आपको नियुक्त कर देता है। कौन? मीरन मोहम्मद शाह। कभी आएगा कि मध्य प्रदेश का कौन सा राजा था या बुरहानपुर का कौन सा राजा था जिसने अपने आप को गुजरात का सुल्तान डिक्लेयर कर दिया था, तो ये अपने आप को सुल्तान डिक्लेयर कर देता है, लेकिन खैर वो ज्यादा चलता नहीं है। बहादुर शाह के वंशज फिर से उस एरिया को आपको कैप्चर कर लेते हैं। तो ये 1520 से 37 जो आपके जो हुमायूं है वो हुमायूं वाला पूरा फेज था, ठीक है, ओके। उसके बाद अगले राजा बनते हैं, उनका नाम है मीरन मुबारक खान सेकंड, 66 से लेके 1566 से लेके 1576 पीरियड। अब इसके ये वाला जो पीरियड था, तो यहां पर आप देखोगे ये वाला आपको टाइम हो गया, ओके। इसके बाद मीरन मोहम्मद शाह जब राजा यहां पर आपको बनते हैं तो उस समय पे बाज बहादुर का शासन था। ये मैंने शायद गलत लिख दिया, 37 होगा ना, हाँ ये 37 होगा, सॉरी 37 होगा। तो मीरन मोहम्मद खान जो है ये राजा बनते हैं और उस समय जो मल्लू खां था, तो उसके बाद शुजात खान का पीरियड आता है। शुजात खां का जो बेटा है बाइजीद खान, वो राजा बनता है और Bayazid Khan was actually the Burhan आपका बाज बहादुर। तो बाज बहादुर मालवा का राजा बनता है और 1561 में 1561 में अकबर हमला करता है मालवा पे और एक बैटल होता है, battle is called the battle of Sarangpur. उस बैटल ऑफ सारंगपुर में अकबर जो है वो इसको डिफीट कर देता है, इनको पराजित कर देता है। और एक मिनट, है ना। तो अकबर इनको पराजित कर देता है आपके 1561 में, इनको डिफीट करके मालवा पे कैप्चर कर ले। अब ये जब मालवा में उसको बाज बहादुर को जब हराता है, बाज बहादुर को जब डिफीट करता है अकबर, उस समय पे ये यहाँ से भाग के बुरहानपुर चला जाता है, खानदेश चला जाता है, क्योंकि वो उनके पुराने रिश्तेदार थे। वो आपके जो मीरन जो मुबारक शाह हैं वो उनको एक तरह से शरण भी आपको दे देते हैं। और ये जब अकबर के लोगों को पता चलता है कि उसने यहाँ पे शरण दिया, तो ये फिर से उस पर हमला करते हैं। और उस समय पे जो मुगल सूबेदार था पीर मोहम्मद, तो पीर मोहम्मद खान जो है ये उसके ऊपर आपको हमला करके, बुरहानपुर पे हमला करके पूरे बुरहानपुर को डिस्ट्रॉय कर देता है। इसके लिए अकबर ने बोला नहीं था उनको कि अगर वहां पे छुप जाए तो वहां पे जाके उसको भी हमला करना, और भाई मार के आएंगे कुछ भी हो जाए। तो पीर मोहम्मद इज लाइक that कि भाई छोड़ के नहीं आएंगे, उसको मार के आएंगे। तो उसने बोला होगा कि मतलब ऐसा सोचा नहीं होगा कि ऐसा कुछ हो जाएगा, तो वो अपनी मर्जी से यहाँ पे हमला करके उसको कंट्रोल कर लेते। लेकिन इसके पहले भी अगर देखा जाए तो यहाँ के जो राजा थे वो कहीं ना कहीं हुमायूं को भी अपना ट्रिब्यूट भेजते थे, हुमायूं को पैसा भेजते थे, अकबर को भी इन्होंने शुरू में अपना कुछ ट्रिब्यूट वगैरह भेजा। तो ऐसे कोई दुश्मनी नहीं थी अकबर के साथ में। और अकबर को बुरा बुरा लगता है कि हमला यहाँ पे हो गया, वहाँ का राजा भी बोलता है चलो ठीक है जो हो गया वो हो गया। तो ये उस समय पे पीर मोहम्मद जो है हमला आपको करता है। फिर उसके बाद जो मीरन मुबारक शाह है ये क्या करता है, एक तुफल खान करके एक बरार का यहाँ पर आपको सूबेदार था। अब ये क्या करते हैं कि मुगल ने हमला तो कर दिया हमारे ऊपर, अब बदला लेना मुगल से, अकबर से बदला लेना है। और ये क्या करते हैं कि जो बरार का जो सूबेदार था, it's called the Taful Khan, Taful Khan और मतलब बरार की आर्मी, खानदेश की आर्मी, ये दोनों मिलके पीर मोहम्मद के ऊपर फिर से हमला कर देते हैं। पीर मोहम्मद की सेना वहीं पर थी मालवा में, पीर मोहम्मद पे हमला कर देते हैं, उसको डिफीट कर देते हैं। और उसको डिफीट करने के बाद जो बाज बहादुर है इसको फिर से मालवा की गद्दी पे स्टैब्लिश करते हैं। और ये बात मानी जाती है पंद्रह सौ पैंसठ पंद्रह सौ छाछठ की। तो इकसठ में तो हार गया था वो, उसके पचपन पैंसठ और छाछठ के अंदर ये लोग मिलके बाज बहादुर को फिर से मालवा की गद्दी पे स्टैब्लिश आपको करते हैं, उसको स्थापित आपको करते हैं। और उसके बाद अकबर ने फिर से हमला किया और उसके बाद उसको फिर से डिफीट किया था। तो मालवा पे दो बार एक्चुअली हमला, और उसके बाद तो पकड़ के उसको सीधा अकबर के दरबार में ले जाते हैं। वो स्टोरी बताई, कुछ लोग बोलते हैं उसकी मृत्यु हो गई थी, कुछ लोग बोलते हैं कि आ, उसको अकबर के दरबार में ले जाके उसने मनसब यहाँ पे दी। बड़ा अच्छा गाता था बाज बहादुर, राग अच्छे निकालता था, तो उसके दरबार में उसको गाने वाने के लिए रखा गया था, तो वहां का एक सिंगर बन गया था, ठीक है। तो ये बात हुई। उसके बाद अगले राजा बनते हैं राजा अली खान, मीरन आदिल खान फोर्थ, है ना, दोनों नाम है, छिहत्तर से लेके सत्तानवे तक, राजा अली खान, मीरन आदिल खान फोर्थ। तो 1576 से लेके 97 तक आपको बनते हैं। और इनके टाइम पर ये एक तरीके से अकबर के अधीन यहाँ पर आपको हो जाते हैं। 1577 में अकबर एक सेना भेजता है, ये एक, एक बोलते हैं ना, एक, एक मिशन भेजता है यहाँ पे, और मिशन के अंदर बोलता है कि भाई साहब तुम हमारे अधीन यहाँ पर आपको हो जाओ या हमारे अंडर आपको हो जाओ। और राजा अली खान जो था उसको एक्सेप्ट कर लेता है कि ठीक है भाई साहब मैं तुम्हारे अधीन हो गया। तो अकबर की जो सोजरेनिटी है, उसकी जो सोवरेनिटी है, ये यहाँ पर आपको एक्सेप्ट आपको कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद 1586 में अकबर का जो गवर्नर था, आ, आ, अकबर का जो गवर्नर था मालवा का, it's called the Azam Khan, तो ये बरार के ऊपर आपको हमला करता है और उस हमले के अंदर भी ये उसके साथ यहाँ पर आपको पार्टिसिपेट आपको करता है। तो राजा अली खान जो है अहमदनगर के बैटल में जाता है, लेकिन अहमदनगर का बैटल ये लोग हार जाते हैं, डिफीट हो जाता है। तो मालवा का जो गवर्नर था आजम खान, तो ये आजम खान या खान आजम, ये उस बैटल को यहाँ पर आपको हार जाता है, डिफीट हो जाता है। और उसके बाद जब ये हार जाता है तो राजा अली खान अपने आप को एक तरीके से इंडिपेंडेंट डिक्लेयर, स्वतंत्र डिक्लेयर कर देता है कि अब मैं अकबर के अंदर यहाँ पर आपको नहीं हूँ। और उसके बाद अकबर फिर से 1591 में उनका जो एक सूबेदार था, अकबर का एक बड़ा जो नवरत्न थे उनमें से एक था फैजी, तो फैजी को खानदेश यहाँ पर आपको भेजता है और खानदेश और अहमदनगर के कोर्ट में यहाँ पे भेजता है और अकबर की जो सुवेनिटी है या उसकी प्रभुत्व संपन्नता है उसको एक्सेप्ट करने को फिर से बोलता है। तो राजा अली खान तो फिर से तैयार है, भैया हम तो फिर से तैयार है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब जब मौका मिलता था राजाओं को तो लगता था कि सामने वाला राजा कमजोर हो गया तो ये उसको बगावत कर देते थे। फिर लगता नहीं यार अभी फिर से स्ट्रांग हो गया तो फिर से बोलते हाँ ठीक है हम आपके अधीन है, फिर से एक्सेप्ट यहाँ पर आपको कर लेता। और उसके बाद राजा अली खान है उनको अकबर पांच हजार रुपए की जो मनसब है, फाइव थाउजेंड रुपीज की मनसब उनको आपको अदा करता है। और उसके बाद में एक बैटल था, it's called the battle of Sonepat. तो उस सोनपेत की बैटल में मुगल और जो अहमदनगर है उनके बीच में जो बैटल हुई, उस बैटल के अंदर ये राजा वहां पे लड़ते हुए आपके जो राजा अली खान थे उन अली खान के यहाँ पर आपको मृत्यु हो जाती। तो अकबर के लिए लड़ते हुए यहाँ पर आपको मर जाता है। और उस बैटल में कुछ ऐसा हुआ था कि आ, मतलब ये अली खान वहां पे लड़ रहा था, लेकिन इसकी सेना कमजोर हो गई थी तो ये वापस लौट आया। और मुगल के सेनापति को क्या लगा कि ये धोखा वगैरह दे दिया, तो ये लोग फिर से आके इन्होंने यहाँ पर हमला किया इनके ऊपर और burhanpur को फिर से लूट लिया। और ये बात जब अकबर को पता चलती है तो वो अपने सेनापति को दंड भी देता है कि भाई उनकी सेना कमजोर हो गई थी। उसने उसको बाकायदा एक लेटर भेजा था उसको अकबर को कि मेरी सेना कमजोर हो चुकी है और मैं वापस रिटेलिएट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो ये हमला करके फिर से बेचारे के सिटी पे आपको हमला कर देते हैं, ठीक है। फिर आखिरी जो राजा बनता है उसका नाम था बहादुर खान। तो Bahadur Khan was the last king 1597 से लेके 1691। और उसके बाद राजा अली खान जो है उसका जो बेटा था उसका नाम था कादर खान। और कादर खान जो है वो बहादुर शाह के टाइटल से या उसका इस टाइटल से मालवा का यहाँ पर आपको राजा बनता है। अब ये जब राजा बनता है तो अकबर वही सॉवरेनिटी एक्सेप्ट करो, ये मना कर देता है कि कोई सॉवरेनिटी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। और उस समय पे फिफ्टीन नाइनटी नाइन में, पंद्रह सौ निन्यानवे में अकबर जो है वो सेना लेके आया, बोले बार बार का लफड़ा, बार बार राजा चेंज हो रहे, कब तक ये चीज़ें आपको चलेगी। तो उसके बाद अकबर अपनी सेना यहाँ पर लेके आता है और फिफ्टीन नाइनटी नाइन में, पंद्रह सौ निन्यानवे में, तो आठ अप्रैल पंद्रह सौ निन्यानवे को अकबर बुरहानपुर यहाँ पर आपको पहुंचता है। और यहाँ पर आने के बाद जो आपके अब्दुल रहीम खाने खान थे उनको यहाँ पर आपको भेजता है कि भाई जाओ और जाके इस किले को कैप्चर करो, असीरगढ़ के किले को। और उसको कैप्चर करने के बाद जो अबुल फजल है, तो अबुल फजल को खानदेश का जो गवर्नर है, यहाँ का सेनापति, आपको नियुक्त कर देता है। उसके बाद दिसंबर सोलह सौ के अंदर फिर से बहादुर खान जो है ये सरेंडर कर देता है और याकूत खान जो है उसको यहाँ का फोर्ट्रेस बनाते हैं। और उसके बाद फिर अकबर अल्टीमेटली सत्रह जनवरी सोलह सौ एक को अकबर फाइनली एक बार और हमला करता है। और इस दिन अकबर की जो आखिरी बैटल थी सोलह सौ एक में, this is the last battle of Akbar. तो उस समय पे अकबर आखिरी बार यहाँ पे हमला करके मालीगढ़ की फोर्ट की दीवारों को क्रॉस करके पूरे असीरगढ़ पे कब्जा कर लेता है। और ये अकबर का आखिरी हमला था, अपनी लाइफ का आखिरी हमला था। उसके बाद अगले चार साल अकबर, ये साल का आखिरी हो गया और इसके तीन साल में तो अकबर की डेथ हो गई। तो उसके बाद अकबर की यहाँ पर आपको डेथ यहाँ पर आपको हो जाती है। और उसके बाद खानदेश जो है पूरी तरह से मुगल अंपायर में आ जाता है और आपके जो बहादुर शाह है, बहादुर शाह की भी उस समय आपको मृत्यु हो जाती है। तो इस तरीके से ये साम्राज्य खत्म हुआ इनका। और उसके साथ में जो दानियाल थे, तो दानियाल को ये वाला एरिया पूरा, या यहाँ का जो सूबेदार है, सिपह सालार जिसको बोलते हैं, तो अकबर का बेटा था दानियाल, तो उसको यहाँ की सूबेदारी आपको मिल जाती है। इस तरीके से ये सब कुछ चीजें होती है। और उसके बाद जो बहादुर शाह था, तो यहाँ पर भी अगेन वही दो स्टोरी हो गई। कुछ बोलते हैं कि युद्ध में मारा गया और कुछ स्टोरीज बोलती हैं कि इसको आगरा ले गए पकड़ के और आगरा के किले में सोलह सौ चौबीस तक वहां पर आपको कैद रहता है। उसके बाद बुरहानपुर में जैसा बाकी था वैसे यहाँ पर भी सूफी ट्रेडिशन देखा गया और कई सारे जो सूफी संत थे वो यहाँ पर आपको मिले, जैसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं अजमेर के, तो उन्होंने अपने कई सारे जो प्रचारक थे, धर्म प्रचारक, उनको यहाँ पर आपको भेजा था। और उसमें से कई सारे सूफी संप्रदाय जो थे, उसमें चिश्ती संप्रदाय, सुहरावर्दी हो गया, कदारिया संप्रदाय हो गया, नक्शबंदी हो गया, तो ऐसे ही सूफियों की चौदह ब्रांच होती थी। तो उनमें से चार ब्रांच के लोग, चिश्ती, सोहरावर्दी, कदारिया और उसके बाद आपका नक्शबंदी, ये चार ब्रांचेस जो हैं वो आपके मालवा के अंदर आई। और उसमें जो बड़े बड़े इनके जो सूफी संत थे, सबसे इंपॉर्टेंट संत थे, उनका नाम था हजरत शाह भिखारी, है ना। He got the he adopt the title of the Hazrat Shah Bhikhari. तो हजरत शाह भिखारी का जो टाइटल है वो टाइटल यहाँ पर आपको अडॉप्ट करते हैं। और उसके साथ में जो जो ये दो और हैं, कुतुब मौलाना जिया निज़ामुद्दीन और हजरत शाह भिखारी, ये दोनों आदिल शाह जो थे इसके दरबार में बड़े सूबेदार बन के या बड़े राजा बन के, मतलब बड़े बड़ा ओहदा यहाँ पर आपको रखते हैं। इवन जो आदिल शाह जो थे इन दोनों को अपने गद्दी के पास बिठाता था, अपने साथ में अपने बराबर वाली जो गद्दी है, अपनी बराबर वाली गद्दी पे आपको बैठाता था। तो ये एक बड़ा उनके लिए था कि यार एक सूफी संत है, जैसे हमारे यहाँ पर जो राजगुरु वगैरह होते थे उनको ऐसी गद्दी दी जाती है, उसी प्रकार से इनको भी एक बड़ी जो गद्दी है वो गद्दी दी जाती है। फिर इनकी जब डेथ हुई हजरत शाह भिखारी की, तो वहीं पर उतावली नदी के किनारे बुरहानपुर में इनकी जो मजार है, इनकी मजार वहां पर अभी भी आपको बनी हुई है, ठीक है। उसके अलावा सोलह सोलह सौ दस में जब जहांगीर पीरियड आया तो उस समय पे जो जहांगीर का बेटा था उसका नाम था परवेज, तो परवेज को ये एरिया यहाँ पर आपको देते हैं और लंबे समय तक जो शहजादा परवेज है वो बुरहानपुर के रीजन पे यहाँ पर आपको कैप्चर करता है, क्योंकि अब ऑलरेडी कैप्चर हो चुका है। उसके बाद जहांगीर के पीरियड में जब थॉमस रो आए थे, थॉमस रो जब जहांगीर से मिलने आए थे तो उस समय पे पहले बुरहानपुर गए और बुरहानपुर जाके उन्होंने ये देखा कि मतलब इनसे समझा पहले यहाँ पे आके कि राजा से मिलने का क्या तरीका है, क्या जो बोलते हैं ना कि जो एक रॉयल एटीट्यूड क्या होता है, रॉयल प्रोसीजर क्या है मिलने का, तो वो पहले यहाँ से थॉमस रो इनसे मिलते हैं आपके बुरहानपुर में और उसके बाद फिर वो जहांगीर के दरबार में जाते हैं, ठीक है। ये बड़ा उस समय एक इंपॉर्टेंट प्रसंग है यहाँ के कि थॉमस रो इनसे मिल के जाते हैं यहाँ पे। उसके बाद आ, आ, एक बार जो जहांगीर है जब अजमेर से मांडू जा रहा था तो उस समय पे जहांगीर इसी रीजन में उज्जैन के पास में एक गुरु थे जगरूप करके, तो जदरूप करके कोई गुरु हुआ करते थे। अब इन्फॉर्मेशन इनके बारे में ज्यादा नहीं है जदरूप गुरु कौन थे, लेकिन ये जहांगीर ने खुद में खुद ने लिखा है अपनी अपनी हिस्ट्री की बुक, अपने तुजुक जहांगीरी में, कि वो यहाँ पर जदरूप नाम के एक जो संत थे, उन हिंदू संत थे, तो उनसे मिला था। उनसे मिलने के लिए जहांगीर कम से कम बारह किलोमीटर पैदल चला। उसने ऐसे लिखा था कि मैं कुछ इतने कोस पैदल चला, जब जाके जंगलों में गया, जब जाके इतना घना जंगल था कि वहां पर घोड़ा जाना भी मुश्किल था, हाथी तो ठीक है घोड़ा जाना भी मुश्किल था, तो पैदल अपने लोगों के साथ गया और वहां पे जो जदरूप है उनसे यहाँ पर आपको मिल के आए। उसके बाद जहांगीर जब सोलह सौ सत्रह में धार जब आता है तो उस समय पे वो राजा भोज और इनके बारे में, इनके जो महल वगैरह है उनके बारे में डिफाइन भी करता है। तो वो पूरा कि वो सिपरी के अंदर वो <laughs> वो नहाते हुए मर गया था वगैरह वगैरह, वो पूरी स्टोरी उसने उस समय आपको लिखी। फिर शाहजहां के पीरियड में अगेन शाहजहां यहाँ पर आपको पहुंचता है। अब शाहजहां के पीरियड में क्या है कि जहांगीर भी यहाँ पर जब था तो लंबे समय तक जहांगीर भी यहाँ पर रहा बुरहानपुर में। रीजन वही था कि अहमदनगर, गोलकोंडा और ये बीदर वगैरह पे हमला करना है। फिर जब शाहजहां का पीरियड आया तो शाहजहां के पीरियड के बाद से जो इनका जो डेक्कन अभियान था वो ज़्यादा स्ट्रांग हो गया, ज़्यादा मजबूत हो गया कि हमको कैसे भी करके डेक्कन पे कब्जा करना है। तो शाहजहां के पीरियड में भी सोलह सौ तीस से लेकर बत्तीस तक शाहजहां बुरहानपुर में आपको रुकता है और यहाँ पर रुक के बीजापुर, गोलकोंडा, अहमदनगर, तो इन पे हमला करने के लिए। और उसी उसी दौरान उसकी जो वाइफ थी मुमताज महल, तो उनकी सोलह सौ इकतीस में, सोलह सौ इकतीस में यहाँ पर आपको मृत्यु हो जाती है। और इसके बाद ये तय करते हैं कि अब इनके लिए एक बड़ा सा मकबरा बनाना है। तो वो मकबरा ऐसा बोला जाता है, मतलब इनकी जब डेथ हुई तो यहीं पे ताप्ती नदी के किनारे जो मुमताज महल है इनको दफना दिया जाता है। और वो तय करता है कि यहाँ पर एक बड़ा मकबरा आपको बनवाएंगे। और हिस्ट्री बुक्स बोलती भी हैं या आर्कियोलॉजी भी है, आर्कियोलॉजिकली भी प्रूव हुआ है कि शुरुआत में वो जो ताजमहल है उसका निर्माण यहीं पर शुरू करता है at the place of Burhanpur, Tapti नदी के किनारे। लेकिन मालवा की मिट्टी थोड़ी सी, जो काली मिट्टी थोड़ी सी ऐसी होती है जिसमें बिल्डिंग नीचे बैठ जाती है, तो उसके अंदर स्ट्रेंथ ज़्यादा नहीं होती, तो उसके कारण आ, कुछ कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होता है, एक आध साल कंस्ट्रक्शन होता है, उसके बाद जब बिल्डिंग नीचे बैठने लग जाती है तो उसके कारण ये बोलता है कि नहीं यहाँ पर नहीं बनाना है, क्योंकि चाहता है कि नदी के किनारे बनाना है, है ना। और रीज़न बताया जाता है नदी के किनारे बनाने का कि वहाँ पर जो ताजमहल का जो स्ट्रक्चर है उसके नीचे जो बेस में जो लकड़ियाँ लगी है, तो लकड़ियाँ उनको जितना पानी मिलेगा, जितना नमी मिलेगी, उतनी लकड़ियाँ स्ट्रांग रहेगी। अब वो काई की लकड़ी मुझे नहीं पता, ऐसी स्टोरीज मैंने सुनी है। तो वो सेम स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाते हैं, लेकिन वो लकड़ियाँ यहाँ पर बैठ जाती हैं और फिर वो आगरा में यमुना के किनारे उनको जगह मिलती है और जहाँ पे एलिबल सॉइल उनको मिल जाता है, तो उसके किनारे फिर ये वो जो भी लकड़ी की बल्लियां हैं उनको लगा के उनके ऊपर स्ट्रक्चर बनाते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि पूरी बिल्डिंग वो लकड़ियों पे टिकी हुई है, एक बेस के रूप में उन्होंने लगाया है। इतनी बड़ी बिल्डिंग है तो नॉर्मल भी बेस होगा, लेकिन साथ में वो लकड़ियों का स्ट्रक्चर भी यहाँ पर आपको लगा जो उनको सहारा आपको देता है। तो इस तरीके से वो आगरा शिफ्ट करता है और वहाँ पर अपना जो ताजमहल है वो अपनी वाइफ के लिए यहाँ पर आपको बनवाता है। तो जब तक ताजमहल कंप्लीट नहीं हुआ तब तक उनको यहीं पर आपको दफनाया गया और उसके बाद में फिर उसकी जो उनका जो कब्र था उसको निकाल के आगरा ले गए और वहां पर जाके उनको आपका आपको दफनाया जाता है। तो वहां पर उनका मतलब एक तरह से अंतिम संस्कार फिर से मतलब उनको ताजमहल में मुमताज महल को दफनाया जाता है। तो ये स्टोरी हुई आपके फारूकीज की। और Unacademy पे कई सारे कोर्सेज चल रहे हैं। ज्योग्राफी के लिए पेपर वन पार्ट बी का एक कोर्स चल रहा है 2021-22 के लिए के मेंस के लिए, जहाँ पर मैं आपको ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूँ। फिर एक detail course on the paper two है पार्ट बी मेंस के लिए, तो ये पेपर टू का पार्ट चल रहा है। एक पेपर थ्री का कोर्स चल रहा है जहां पर एक सिंगल यूनिट बची हुई है जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं। यहाँ पर भी चौथी यूनिट बची हुई है वही हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, बाकी हो चुका है। पेपर टू में भी unit number two geography, Indian geography चल रहा है। मोस्ट प्रोबेबली पाँच छः दिसंबर से हम लोग एमपी ज्योग्राफी भी इसके अंदर आपको स्टार्ट करेंगे। साथ ही MPPSC के नोट्स भी आप डायरेक्टली डाउन के डाउनलोड कर सकते हैं। नवंबर में कई सारे कोर्स, दस नवंबर, चौदह नवंबर, सत्रह नवंबर, कई सारे नवंबर में भी कई सारे जो कोर्सेज हैं वो Unacademy आप लोगों के लिए लेके आया है, इनको भी जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसी के साथ में MPPSC exams के कई सारे मेंस के जो टेस्ट हैं वो भी आपको अवेलेबल हैं, you can also join that. October में कई सारे बैचेस हैं। फिर एक क्रैश कोर्स है मेंस के लिए 2019, फिर टारगेट MPPSC 2021 के लिए 100 डे का एक बैच है, एक आइकॉनिक बैच है, एक मेंस का बैच आपको चल रहा है। ऐसे कई सारे कोर्सेज हैं और इन सभी कोर्सेज के लिए आपको क्या करना है, आपको सिर्फ एक सिंगल कोड यूज करना है और वो कोड क्या है, वो कोड है PAVANLIVE।
ये कोड आपको यूज करना है। If you are using this code you will get 10% discount on the plus courses. तो अभी जाके कोड यूज करो और 10% डिस्काउंट प्लस क्लासेस पे आप जाके प्राप्त कर सकते हो। तो ये बात हुई UNACADEMY के प्लस Subscription और इस टॉपिक की। I hope you like the topic और आगे हम इसके फिर एमसीक्यूज वगैरह जो है वो भी स्पेशल क्लास में करेंगे। So that's about this lecture, thank you very much.